जय इंडिया स्टूडेंट, 29-July-2021 के इस Current Affairs की वीडियो में आपका स्वागत है। आइए देखते हैं आज की इस वीडियो का पहला क्वेश्चन। हाल ही में भारत के किस पूर्व महान बैडमिंटन खिलाड़ी का 88 साल की उम्र में निधन हो गया? तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए, इसको लिख लीजिएगा। ऑप्शन नंबर डी है नंदू नाटेकर। अब देखिए क्वेश्चन इस प्रकार से भी पूछ सकता है कि नंदू नाटेकर किस खेल से संबंधित हैं। इसी प्रकार से क्वेश्चन आपको पूछा है पिछली बार एयरफोर्स में, तो वो बैडमिंटन से संबंधित थे। और सबसे बड़ी चीज़ ये है कि नंदू भारत के पहले ऐसे बैडमिंटन खिलाड़ी थे जिन्होंने देश के लिए अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पदक जीता था। यह उपलब्धि उन्होंने साल 1956 में हासिल की थी। आगे बढ़ते हैं। गुजरात काडर के किस वरिष्ठ आईपीएस अफसर को दिल्ली पुलिस का नया आयुक्त बनाया गया है? तो ये हैं राकेश अस्थाना। ये नाम आप सुने होंगे, राकेश अस्थाना ही वो थे जिन्होंने चारा घोटाला में लालू प्रसाद के खिलाफ, लालू यादव जो हैं उनके खिलाफ चार्जशीट दाखिल की थी, राकेश अस्थाना। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी आईएमएफ ने वित्त वर्ष 2021-22 के लिए देश की जीडीपी ग्रोथ रेट को निम्न में से कितने प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया है? तो यहाँ पर ऑप्शन बी है 9.5 प्रतिशत। आईएमएफ का फुल फॉर्म क्या होता है? पिछली वीडियोस में हम बताए थे, आप कमेंट बॉक्स में बताएंगे क्या होगा। यूनेस्को ने किस राज्य में स्थित हड़प्पा युग के महानगर धोलावीरा को विश्व धरोहर सूची में शामिल किया है? तो यह है गुजरात। गुजरात के राज्य में पड़ता है धोलावीरा, इसको विश्व धरोहर सूची में शामिल कर लिया गया है। विश्व धरोहर दिवस कब मनाया जाता है? 18 अप्रैल को ना जी। आगे बढ़ते हैं। हाल ही में किस राज्य सरकार ने शुद्ध पेयजल उपलब्ध करवाने के लिए ड्रिंक फ्रॉम टैप योजना को, को शुरू किया है? तो ये है उड़ीसा सरकार। उड़ीसा के मुख्यमंत्री कौन है? नवीन पटनायक। और नवीन पटनायक के द्वारा ही ये चीज़ें की गई। अगला है विश्व प्रकृति संरक्षण दिवस निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? तो प्रकृति का संरक्षण, इसके लिए दिन मनाया जाता है 28 जुलाई को। ऑप्शन नंबर सी सही होगा। आगे बढ़ लेते हैं। कर्नाटक के नए मुख्यमंत्री के रूप में निम्न में से किसने शपथ ली? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यह है बासवराज बोम्मई। ठीक है, ऑप्शन ए सही है। तो आज के इतने Current Affairs के क्वेश्चन, बाकी आप इसकी पीडीएफ Telegram पे ले लेंगे द Sudheer Pandey सर्च करके। साथ ही साथ द Sudheer Pandey सर्च करके आप हमसे Instagram पे भी जुड़ सकते हैं, वहां पर फॉलो कर सकते हैं। मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वन्देमातरम।